हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग। आज इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं FYBCOM और F Y B M S second semester mathematics and statistics का चैप्टर नंबर फोर्थ। बेसिकली ये FYBCOM में है, FYBMS में आपका जो चैप्टर है वो देख लेना, आगे पीछे रहेगा। ठीक है, मदन प्रकाशन की ये टेक्स्ट बुक से हम सम को सॉल्व कर रहे हैं ताकि आप जो बुक रिफर कर रहे हो वो मदन प्रकाशन की बुक है, तो इसलिए आपको हर एक क्वेश्चन मिलता रहेगा ताकि आपको हर एक कॉन्सेप्ट समझता रहेगा। ठीक है, आप क्वेश्चन साथ साथ में देखते रहिए। ठीक है, जब मैथमेटिक है, जब तक आप क्वेश्चन नहीं देखोगे तब तक आपको समझ में नहीं आएगा। तो आज जो हम स्टार्ट कर रहे हैं वो scatter diagram होगा। इससे पहले जो प्रीवियस लेक्चर लिया था मैंने, उसमें आपको scatter diagram का जो बेसिक कॉन्सेप्ट था कोरिलेशन बेसिस पे, वो मैंने आज समझाया था। यानी कि जो चैप्टर का नाम है Bivariate Linear Correlations. तो बेसिकली Bivariate Linear Correlation होता क्या है, ये हम प्रीवियस लेक्चर में थ्योरेटिकल बेसिस पे और ग्राफ बेसिस पे सीख लिए। आज उसी ग्राफ को हम प्रैक्टिकली समझेंगे कि उसको किस तरीके से ड्रॉ कर सकते हैं। यहाँ पे आपको इलस्ट्रेशन नंबर वन गिवन है, मनन, मनन प्रकाशन की टेक्स्ट बुक है। ठीक है, और चैप्टर नंबर फोर्थ कर रहे हैं FYBCOM से। तो यहाँ पे देख सकते हो, draw a scatter diagram for the following data and comment on it. और वहाँ पे आपको कमेंट करना है, कमेंट करना है इन the sense आपको बताना है कि वो डायग्राम किस बेसिस पे है। ठीक है, पॉजिटिव है, नेगेटिव है या नो कोरिलेशन है। आपको जो डेटा दिया गया है आप यहाँ पे देख सकते हो, एक्स एंड वाई गिवन है। ठीक है, एक्स की कुछ वैल्यू गिवन है fifteen, twenty, thirty three, twenty five, ठीक है, एंड thirty five, thirty six, forty, eighteen, twenty two तक का। वाई का भी कुछ इसी तरीके से गिवन है five, fifteen, twenty three, fifteen, twenty, twenty eight, thirty, forty, ten and fifty. ठीक है, अब इसमें आपको सिर्फ क्या करना है, ड्रॉ करना है scatter diagram. तो scatter diagram के लिए आपको सबसे पहले क्या चाहिए, X axis and Y axis चाहिए। ठीक है, मैं यहाँ पे बना देता हूँ X axis and Y axis. ठीक है, ओके। तो अब इस X axis and Y axis में समझ लेते हैं हम लोग। यहाँ पे जो डेटा लेंगे, ठीक है, वो हम डेटा लेंगे फाइव के टेबल से। अगर देखा जाए तो पूरा फाइव का टेबल ऑलमोस्ट दिखाई दे रहा है, एक दो जो नंबर्स है, ठीक है, जो फाइव के टेबल में नहीं आते, लेकिन फिर भी हम क्या करेंगे, एक सीरीज लेंगे फाइव का। तो बेसिकली यहाँ पे देख सकते हो जो मैंने एक्सेस बना लिया हुआ है, इस पे मैंने जीरो ले लिया, वन सेंटीमीटर इक्वल्स टू फाइव लूंगा। आपके अकॉर्डिंग है, आप two centimetre equals to five ले सकते हो। मैं यहाँ पे फाइव लेता हूँ, फाइव, टेन, ठीक है, फिफ्टीन, फिर ट्वेंटी, फिर ट्वेंटी फाइव, फिर थर्टी, थर्टी फाइव, फिर फोर्टी। ठीक है, इसके ऊपर भी जा सकते हो आप, फोर्टी फाइव भी, भी लिख सकते हो यहाँ पे। और ये आपका वाई एक्सेस है। यहाँ पे क्लास सेम फाइव, टेन, ठीक है, फिफ्टीन, इस तरीके से बनाना है आपको। एंड then फिर ट्वेंटी, ट्वेंटी फाइव, फिर ट्वेंटी फाइव, थर्टी, थर्टी फाइव, फिर फोर्टी। ठीक है, और ये एक्स एक्सेस हो गया, ठीक है। यहाँ पे हम दो तीन क्वेश्चन अच्छी तरीके से समझेंगे स्कैटर डायग्राम किस तरीके से बना सकते हैं। तो हम इलस्ट्रेशन नंबर वन सॉल्व कर रहे हैं यहाँ पे मनन प्रकाश सिंह की टेक्स्ट बुक से। ओके, अब यहाँ पे आप देख सकते हैं एक्स एक्सेस दिया हुआ है, वाई एक्सेस दिया हुआ है, ठीक है। दोनों को कंपेयर करके यहाँ पे आपको पॉइंट पहले बनाना है। जैसे देख सकते हो यहाँ पे फिफ्टीन और फाइव है, तो एक्स पे फिफ्टीन है, ठीक है, और इधर पे फाइव है। तो यहाँ पे मैं तो बोर्ड पे बना रहा हूँ, तो मेरा हल्का सा आगे पीछे होगा, हल्का क्या ज़्यादा ही आगे पीछे हो जाएगा क्योंकि ये प्रॉपर लाइन भी नहीं है, ठीक है, और ना ग्राफ पेपर है ये। फिर ट्वेंटी से फिफ्टीन, तो ट्वेंटी से फिफ्टीन लेते हैं यहाँ पे, ठीक है। ओके, देख रहे हो ये होता है प्लेन पेपर पे, यही सब कुछ होता है, एक प्रॉपर नहीं मिलता है। थर्टी थर्टी थ्री से ट्वेंटी थ्री, अभी थर्टी थ्री यहाँ पे आएगा, इसके इन बिटवीन आएगा क्लास, ठीक है। फाइव है ना ये, तो वन टू थ्री इसके इन बिटवीन ले लेता हूँ मैं। कितना दिया हुआ है, ट्वेंटी थ्री, तो मैं यहाँ पे रखता हूँ और यहाँ से यहाँ पे, तो ठीक है। फिर ट्वेंटी फाइव से फिफ्टीन, ट्वेंटी फाइव से फिफ्टीन, पहले भी फिफ्टीन हमने किया हुआ है, तो ट्वेंटी फाइव से फिफ्टीन यहाँ पे, ठीक है। बस आपको ऐसा ड्रॉ करते रहना है, बाकी और कुछ नहीं करना है। फिर ट्वेंटी फाइव से ट्वेंटी लेते हैं, ट्वेंटी फाइव से इधर पे ट्वेंटी यहाँ पे, ठीक है, ये ट्वेंटी थ्री हो जाएगा। आप देख लेना हल्का पीछे मेरा ऊपर नीचे हो गया होगा, आप लोग देख लेना तो प्रॉपर बनाना। फिर अपना क्या हो गया, one two three four five, one two three four five हो गया यहाँ तक। फिर थर्टी फाइव से ट्वेंटी एट, ये थर्टी फाइव हो गया और इधर पे ट्वेंटी एट, ठीक है, ट्वेंटी एट हो गया यहाँ पे। फिर थर्टी सिक्स से थर्टी, थर्टी सिक्स यहाँ पे आएगा, ठीक है, एक एक ही है यहाँ पे, और कितना बताया हुआ है, ट्वेंटी एट, ठीक है। तो ट्वेंटी एट मतलब यहाँ पे सॉरी थर्टी सिक्स से, सॉरी थर्टी सिक्स से थर्टी पे, तो that is means इसके ऊपर जाएगा हल्का सा यहाँ पे, ठीक है। फिर फोर्टी से फोर्टी, फोर्टी टू फोर्टी यहाँ पे, हाँ ठीक है, फोर्टी टू फोर्टी हो गया यहाँ पे। देन एटीन टू टेन, ठीक है, एटीन यहाँ पे आएगा मेरा, फिफ्टीन और ट्वेंटी के आसपास यहाँ पे, तो यहाँ से कितना टेन बोला हुआ है, टेन यहाँ पे होगा मेरा, ठीक है। देन ट्वेंटी टू से फिफ्टीन, तो ट्वेंटी टू यहाँ पे हो गया, और इसका फिफ्टीन ले लेते हैं हम लोग यहाँ पे, इसके बीच में, 22 है तो मतलब बीच में आएगा, यहाँ पे आएगा, ठीक है। जब आप बनाओगे तो इसमें हल्का सा एक स्पेस आ जाएगा। चलो तो देखिए इस तरीके से आपको क्या करना है, डायग्राम बनाना है। लेकिन इसमें आपको कमेंट भी देना है, कमेंट क्या होगा, ठीक है, तो इसको ऑब्जर्विंग करके आपको लिखना है। इसमें कोई भी स्केल लिखने की जरूरत नहीं है, ठीक है, नहीं तो बच्चे यहाँ पे स्केल लिखने लग जाएंगे जो कि गलत हो जाएगा। चलिए अब हम इस पर कमेंट लिख लेते हैं, ठीक है। कमेंट में क्या लिखना है, आपको सिर्फ बताना है कि ये किस टाइप का scatter diagram है, बस इतने बताना है। तो यहाँ पे लिखेंगे, अ, the diagram या after observing, after observing the diagram, ठीक है, diagram so obtain, uh, we can conclude that the, that there, there is a positive, ये क्या है क्लास, पॉजिटिव कोरिलेशंस, ठीक है। अब मैं समझाता हूँ क्यों ये पॉजिटिव कोरिलेशन है। There is a positive correlation, ठीक है, ओके। और ये पॉजिटिव कोरिलेशन किसके इन बिटवीन है, positive correlation between X and Y, okay. यहाँ पे देख सकते हो, अगर मैं इस पे स्ट्रेट लाइन लेके जाऊँ एक, राइट, तो स्ट्रेट लाइन ऐसा जाएगा, यहाँ से बीच में से जाएगा, ठीक है, और ये इस तरीके से जाएगा, इस तरीके से यहाँ पे जाएगा, ठीक है। देखो ये देखो डायग्राम, आपका डायग्राम कैसे जा रहा है, ये अपर साइड जा रहा है, ठीक है, पूरा ऊपर की साइड जा रहा है। तो that is mean अगर मैं इसका लेके जाऊँ, ठीक है, तो ऐसा बीच में से लेके जाना पड़ेगा, तो ऐसा बीच में से ऐसी एक लाइन लेके जानी पड़ेगी, क्योंकि जो इसके पॉइंट बन रहे हैं वो कुछ अप साइड पे जा रहे हैं, देखिए यहाँ से डाउन से ऐसा ऊपर के साइड जा रहे हैं। तो ये क्या हो गया, पॉजिटिव कोरिलेशन हो गया, राइट। लेकिन अगर मैं पॉजिटिव के अंदर भी देखूं तो किस टाइप का डायग्राम दिखाई दे रहा है, ये ज़्यादा स्प्रेड हो चुका है, ठीक है, इस लाइन से क्या है, ज़्यादा स्प्रेड है, ठीक है। तो ये लो डिग्री, ठीक है, क्या होगा, positive correlation with low degree होगा। लेकिन जब हम इसका कमेंट लिखते हैं या इंटरप्रिटेट करते हैं तो हमें इतना नहीं बताना होता है कि ये हाई डिग्री है या लो डिग्री है, सिर्फ आपको यहाँ पे पॉजिटिव कोरिलेशन लिखना होता है, क्लियर, इतने ही दिया हुआ है। नेक्स्ट, और इस डायग्राम को समझते हैं हम, तो आते हैं अभी एक्सरसाइज पे। इस एक्सरसाइज में आप देख सकते हो एक्सरसाइज नंबर 3 है, जिसमें लिखा है कि draw the diagram for the following data and comment on it. Same इसी तरीके से क्वेश्चन दिया गया है। तो हम फर्स्ट वन क्या करेंगे, इसमें X axis and Y axis draw कर लेंगे, ठीक है।
अब यहाँ पे जो डेटा देख रहे हो, जो एक्स एक्सेस में और वाई एक्सेस में गिवन है आपको, फाइव का टेबल गिवन है। देखिए ऑलमोस्ट देख सकते हो आपको फाइव का ही टेबल दिया हुआ है। अगर आप इससे छोटा ले सकते हो, अभी कैसा पता चलेगा कि आपको फाइव का ही टेबल लेना है। यहाँ पे फाइव दिया हुआ है, देखिए इसमें ट्वेंटी फाइव दिया, लास्ट से लास्ट बड़ा नंबर। यहाँ पे भी देख सकते हो ट्वेंटी फाइव दिया हुआ है, बड़े से बड़ा नंबर। तो आप फाइव का भी टेबल ले सकते हो, या आप और कोई जो नंबर लेना चाहते हो, ठीक है, और कोई भी ले सकते हो। जैसे आप थ्री का टेबल ले सकते हो, ठीक है, टू का टेबल ले सकते हो, इस तरीके से आप ले सकते हो। टू का टेबल लोगे तो आपको ट्वेंटी सिक्स तक जाना पड़ेगा, क्योंकि ट्वेंटी फाइव यहाँ पे बिगर है। थ्री का टेबल लोगे तो ट्वेंटी सेवन हो जाएगा आपका, क्योंकि थ्री के टेबल में ट्वेंटी ट्वेंटी सिक्स नहीं आता, ठीक है, या ट्वेंटी फाइव नहीं आता, तो, तो आपका ट्वेंटी सेवन हो जाएगा। तो चलिए यहाँ पे मैं थ्री का टेबल लेके आपको समझाता हूँ, नहीं तो आपको लगेगा कि सेम हमें फाइव फाइव का ही यहाँ पे सब टेबल लेना होता है। नहीं, आपके अकॉर्डिंग है, आप किस तरीके से यहाँ पे पॉइंट प्लॉट कर सकते हो, आप उस तरीके से प्लॉट कीजिए, लेकिन ये सब नंबर क्या उसके इन बिटवीन आने ही चाहिए। तो जैसे मैं यहाँ पे थ्री का टेबल लेता हूँ, थ्री सिक्स नाइन, ठीक है, ट्वेल्व, ट्वेल्व के बाद फिफ्टीन, एटीन, ठीक है, एटीन, फिर ट्वेंटी वन, फिर ट्वेंटी फोर, फिर ट्वेंटी सेवन, ये हो गया। यहाँ पे थ्री, यहाँ पे सिक्स नाइन ट्वेल्व, ठीक है, फिफ्टीन एटीन, फिर ट्वेंटी वन, ट्वेंटी फोर, फिर ट्वेंटी सेवन, इस तरीके से पूरा थर्टी तक भी ले सकते हो, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। यहाँ पे पूरा थर्टी हो जाएगा और यहाँ पे पूरा थर्टी हो जाएगा। अब हम पॉइंट लेते हैं, फाइव से ट्वेंटी फाइव लिखा हुआ है यहाँ पे, तो फाइव इसके इन इसके पास में आएगा जस्ट, यहाँ पे फाइव आ जाएगा, ठीक है, और ट्वेंटी फाइव देख सकते हो यहाँ पे, ये ट्वेंटी फोर इसके पास में आ गया। तो ऐसा में हम इसके ले लेंगे यहाँ पे, ये हो गया एक। फिर एट से लेके ट्वेंटी वन दिया हुआ है, मतलब नाइन के पास में एट और ट्वेंटी वन, ट्वेंटी वन एग्जैक्ट है आपके पास यहाँ पे ट्वेंटी वन, ठीक है। फिर टेन से ट्वेंटी, तो यहाँ पे टेन हो जाएगा नाइन के बाद, और फिर ट्वेंटी मतलब ये इधर आ जाएगा इधर पे, ठीक है। इस तरीके से आपका डायग्राम बनते रहेगा। फिर ट्वेल्व से एटीन, यहाँ पे ट्वेल्व है और यहाँ पे एटीन है। फिर फिफ्टीन से सिक्सटीन, फिफ्टीन है यहाँ पे और यहाँ पे सिक्सटीन यहाँ पे रहेगा, ठीक है, फिफ्टीन टू सिक्सटीन यहाँ पे। फिर इसके बाद जाएगा आपका fifteen to sixteen, eighteen to fifteen देख लेते हैं, एटीन टू फिफ्टीन, तो ये रहा फिफ्टीन, ठीक है, ओके। देन फिर ट्वेंटी वन से फोर्टीन, मतलब फोर्टीन यहाँ पे आएगा, यहाँ पे देख रहे हो, अच्छा ये हो गया। फिर इसके बाद ट्वेंटी फोर से ट्वेल्व, ट्वेंटी फोर और यहाँ पे ट्वेल्व, देन ये हो गया फिर ट्वेंटी फाइव से इलेवन, ट्वेंटी फाइव जस्ट यहाँ पे आएगा और इलेवन यहाँ पे आएगा ट्वेल्व के जस्ट नीचे, तो ऐसा लेते हैं हम लोग, ठीक है। इस तरीके से देखो डायग्राम बनते जा रहा है आपका। फिर सिक्स से ट्वेंटी फोर, सिक्स से ट्वेंटी फोर, सिक्स यहाँ पे और ट्वेंटी फोर, सिक्स से ट्वेंटी फोर यहाँ पे। देन यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये जो आपका scatter diagram बना हुआ है, ठीक है, यहाँ पे अगर लेफ्ट टू राइट देखा जाए, लेफ्ट टू राइट, तो ये कैसा दिख रहा है, एक डिक्रीजिंग फॉर्मेट में दिख रहा है, ठीक है। मतलब इसका डायग्राम कुछ इस तरीके से ऐसा जाएगा, ठीक है। यहाँ से भी बीच में से लेंगे हम लोग, ठीक है। यहाँ से twenty seven is the last था ना, तो ट्वेंटी सेवन से इधर से ऐसा बीच में से, ठीक है, यहाँ से देखते हैं, यहाँ से ऐसा, ठीक है, यहाँ से ऐसा बीच में और यहाँ से बीच में ऐसा एक लाइन देंगे यहाँ से, तो मेरा एक प्रॉपर लाइन ऐसा बनेगा, ठीक है। तो क्या लग रहा है आपको, तो ये डायग्राम बेसिक कैसे है, नेगेटिव जा रहा है, क्या जा रहा है यहाँ पे, नेगेटिव जा रहा है क्लास, ठीक है। तो इसमें जो आर की वैल्यू होगी, ठीक है, वो कितनी हो सकती है, अभी इसमें हम कैसे समझ सकते हैं, देखो ये पूरा scatter diagram है ना, जो कि थोड़ा सा स्प्रेड है, जिसके आसपास होता ना, बहुत आसपास होता तो उसको हम बोलते हैं। तो ये क्या है, लो डिग्री है, क्या है, लो डिग्री। लो डिग्री में भी जो कंडीशन था वो आर क्या था आपका, ठीक है, आर की वैल्यू क्या होगी, लेस देन वन होगी, समझ आर की वैल्यू क्या होगी, लेस देन वन होगी, सॉरी लेस देन जीरो होगी। और इसमें भी आपको सेम इसी तरीके से कमेंट लिखना है, after observing the diagram so the obtain we can conclude the there is a negative. यहाँ पे क्या आ जाएगा अभी, इधर पे क्या आ जाएगा, नेगेटिव, ठीक है। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, ठीक है, यहाँ पे क्या लिखेंगे हम लोग, नेगेटिव। सिर्फ आपको नेगेटिव लिखना है, इतना सा चेंजेस करना है between the X and Y बस। और यहाँ पे लिखेंगे इसका क्या था, आर, ठीक है, R is more than zero हो जाएगा, समझ क्योंकि ये परफेक्ट नहीं है। अगर परफेक्ट होता तो हम इसको इक्वल बोलते हैं, लेकिन ये परफेक्ट नहीं है, ये दोनों डायग्राम परफेक्ट नहीं है। परफेक्ट का मतलब क्या होगा, ये लाइन पे पूरा जो scatter पॉइंट है वो होगा। और क्लास की ये जो दोनों क्वेश्चन थे आपके scatter diagram के, ये आपको समझ में आ गए कि किस तरीके से आपको सॉल्व करने चाहिए। इसके बेसिस पे मैं आपको क्वेश्चन नंबर फोर्थ होमवर्क देता हूँ, ठीक है। आप लोग इसकी प्रैक्टिस करो और आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताएं कि ये जो क्वेश्चन नंबर फोर्थ है, ठीक है, वो पॉजिटिव है या नेगेटिव है। और मुझे साथ ही साथ ये भी बताना है कि इसका टाइप क्या है, हाई डिग्री है, लो डिग्री है, ठीक है, या पॉजिटिव में या नेगेटिव में, राइट, या नो कोरिलेशन है, क्लियर। तो आप मुझे डेफिनेटली कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता देना ताकि मैं समझ सकूं आप इसकी प्रैक्टिस भी कर रहे हो। चलिए इस लेक्चर्स में मुझे बस आपको scatter diagram समझाना था। I hope कि ये scatter diagram आप समझ गए हैं कि किस तरीके से आपको इसको सॉल्व करना चाहिए। मेरे ऑफिशियल वेबसाइट पे विजिट करके इसको देख सकते हो और उसका आंसर लिख सकते हो। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हुआ है। इस वीडियो में, इस लेक्चर में बस आज इतना ही है। मिलेंगे हम नेक्स्ट लेक्चर में। बने रहिए चैनल पे, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। Thank you for watching.